अगर हम किसी object को इस beaker के पानी में डाल रहा हैं, तो ये object पानी के अंदर नहीं जाएगा, ये देखे ऊपर आ जा रहा है, ऐसे में डालना हो प्रेसर ना, ये ऊपर आ जा रहा है ना, ये ऊपर आ रहा है, तो आप एक और तरह से देख सकते हैं, मेरे पास तीन बाल है, छोट दूंगा नीचे, ये भी उपर आ रहा है, नीचे डाल रहा हूँ ऐसे, उपर आ रहा है, अगर मैं बड़े बाल को भी डाल रहा हूँ, इसको मैं डाल रहा हूँ ऐसे, ये उपर आ जा रहा है, नीचे से force यूज हो रही है, जो नीचे से force इस object को उपर धकेल रही है, उस force को ह अब thrust force या biogancy force बोलते हैं